हलो फ्रेंड्स, आएम मोशुमी, मेरा फ्लीपकार्ट से एक पार्सेल आया है, मैं अन्बोक्सिंग करूंगी और साथ उसका रिभीव भी करूंगी तो वीडियो को आगे ले जाने से पहले मैं ये कहना चाहूंगी कि इस वीडियो को पूरा देखिये अगर आपको ये वीडियो आच्छा लगे तो लाइक कर दीजे, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ सेया कर दीजे अगर आप मेरे चैनल पे नहीं हो तो वेलकम टू मै चैनल एंड सब्सक्राइब कर लिजे और बाजो मेरे जो बेल बटन है उसको क्लिक कर दीजे ताकि जब भी मैं कोई नए वीडियो अप्रोड करू उसका नोटिफिकेशन आपको मिलते है आप मुझे फेस्बूक और इंस्टाग्रम पेज़ भी फॉलो कर सकते हैं मैं यहाँ पे इसका लिंक दे दूँगी तो चलिए वीडियो को आगे ले जाते है अभी मैं इसका अन्बॉक्सिंग कर रही हूँ इसका आउटर पैकेचिंग में कोई फ्लिप काट का लोगो पगेडा कुछ नहीं दिया हुआ है देखते आंदर प्रोड़क के सा आया है तो यह है एक बॉक्स बहुत ही छोटू सा है तो अभी इसको ओपन कर लेते है अच्छा यह भी खुला हुआ ही आया है तो ब्रशेश का जो शेट है बहुत ही छोटा है ट्रावेल के लिए बहुत ही अच्छा होगा तो इसको अभी ओपन करते है ब्रशेश का प्रिसल्स जो है वो सौप्टी है तो आपको यहां पर बाड़ा ब्रशेश का सेट मिल रहा है एक सेट में बाड़ा ब्रशेश मिलेगा आपको तो यह है अर्बन डिके नैकेट थ्री कमपनी का प्रशेश का क्वालिटी एंड ब्रिसल्स मुझे ठीक्ठा की लग रहा है सौप्टी लग रहा है एंड यह सब आपको आई मेकप के लिए लगेगा यह सब तो यहां पर यह सब प्रशेश आप लिप्स एंड आई मेकप के लिए इस्तमाल कर सकते है एंड यह तीनों प्रशेश आप फाउंडेशन, कॉंटूर, हाईलाइटर एंड ब्रशेश के लिए इस्तमाल कर सकते है तो यहां पर आप देख सकते हैं यह सब प्रशेश कितना छोटू सा है तो ट्राभल के दौरन आप इसे बहुत यह आसान इसे ले जा सकते है एंड इसका मेटेरियल आप देख सकते हैं प्लास्टिक मेटेरियल है यह ब्रिसल्स बहुत ही सॉप्ट है मुझे यह प्रोड़क्ट बहुत ही अच्छा लगा एंड इसके साथ यह टीन का एक डिबबा आता है यहाँ पे यह सब आप कैड़ी कर सकते है कौन सा ब्रश किश के लिए इस्तेमाल होता है यह ब्रशस के उपर नहीं लिखा है सिर्फ कमपनी का नाम लिखा है आर्बन डिके नैकेट 3 सभी ब्रश में यही है तो मुझे यह प्रोड़क्ट डिस्काउंट के बाद 102 रुपे में मिला है तो मुझे यह प्रोड़क्ट बहुत ही अच्छा लगा अगर आपको यह खरीदना है तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे दूंगे आप जाके चेक कर सकते है तो यह था मेरा आज का वीडियो आई होप आपको अच्छा लगे थैंक्स पर वाचिंग गाईज बाई